नमस्कार दोस्तों, 2024 से ठीक पहले गुजरात की अदालतों से दनादन फैसले आ रहे हैं। gujrat court से ही राहुल गांधी को दो साल की सजा हुई, सदस्यता रद्द हो गई। फिर gujrat court से ही प्रधानमंत्री की फोटो फाड़ने पर कांग्रेस के एक विधायक पर जुर्माना लगा। अब Gujarat High Court से एक और फैसला Narendra Modi के पक्ष में आया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi की डिग्रियां मांगने पर arvind kejrewal के ऊपर Gujarat High Court ने पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। arvind kejrewal ने प्रधानमंत्री Narendra Modi की ग्रेजुएशन की और पीजी की यानी पोस्ट ग्रेजुएशन की Degree दिखाने की मांग की थी। Gujarat High Court ने कहा है कि प्रधानमंत्री को अपनी Degree दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। दोस्तों, सही बात भी है। प्रधानमंत्री की ग्रेजुएशन की Degree देख करके देश के लोग या फिर अपोजिशन के लोग क्या कर लेंगे? इन लोगों को अगर देखना ही है तो छप्पन इंच की छाती देखें, मोर देखें, विदेश में बज रहा डंका देखें, लाल आंखें देखें, पांच ट्रिलियन इकोनॉमी का सपना देखें, बिकती हुई कंपनियां देखें, महंगाई देखें, बेरोजगारी देखें। प्रधानमंत्री की Degree में देखने लायक क्या है? जब यूनिवर्सिटी नहीं चाहता कि प्रधानमंत्री की Degree को कोई देखे तो देखना ही क्यों है? पता नहीं सब लोग अपना अपना क्यों नहीं देखते, सबको प्रधानमंत्री की Degree ही देखनी है। अमृत काल में कोई अपने ही प्रधानमंत्री की Degree देखता है क्या? उनका प्रधानमंत्री होना काफी नहीं है क्या? दोस्तों, Justice Biren Vaishnav की सिंगल बेंच ने मुख्य सूचना आयोग के उस आदेश को रद्द कर दिया जिसमें PMO के जन सूचना अधिकारी और गुजरात विश्वविद्यालय के साथ-साथ Delhi University के जन सूचना अधिकारी को प्रधानमंत्री Narendra Modi की ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की Degree की डिटेल सार्वजनिक करने के लिए कहा गया था। दोस्तों, बार एंड बेंच वेबसाइट की एक खबर के मुताबिक इस मामले में Gujarat University की ओर से पैरवी करने के लिए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बताया कि एक लोकतंत्र में अगर कोई व्यक्ति इस पद पर आसीन है, मतलब प्रधानमंत्री के पद पर आसीन है, तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो डॉक्टरेट है या अनपढ़ है। हाँ, ठीक बात है, प्रधानमंत्री कैसे भी हो, Degree तो बेरोजगार ही रखते हैं। आगे तुषार मेहता ने कहा कि इस मुद्दे से कोई जनहित का मामला भी नहीं जुड़ा है। प्रधानमंत्री की डिग्रियां सार्वजनिक करने से उनकी प्राइवेसी पर जरूर असर पड़ता है। एक बात समझ में नहीं आती कि जो प्रधानमंत्री मंदिर के गर्भगृह के भीतर भी कैमरा लेकर चले जाते हैं, जो कि निषेध है, जो प्रधानमंत्री मां से मिलने के लिए भी कैमरा लेकर के जाते हैं, जो प्रधानमंत्री मोर को दाना देते समय भी कैमरे के सामने ही खिलाते हैं, जो प्रधानमंत्री अपनी सरकारी गाड़ी के भीतर भी कैमरामैन को लेकर के चलते हैं, जो प्रधानमंत्री खुद को फकीर कहते हैं, जो प्रधानमंत्री ध्यान लगाते समय भी कैमरा लेकर के जाते हैं, जो प्रधानमंत्री ये तक बताते हैं कि उनकी आदरणीय माताजी दूसरों के घर में बर्तन मांजती थी, जो प्रधानमंत्री ये तक बताते हैं कि वो स्टेशन पर चाय बेचते थे, जो प्रधानमंत्री अपने बारे में कुछ भी नहीं छिपाते हैं, जो प्रधानमंत्री खुद को खुली किताब दिखाते हैं, उनकी Degree में आखिर ऐसा क्या है कि अगर देश परीक्षा में मिले नंबर देख लेगा तो प्राइवेसी भंग हो जाएगी। मेरे ख्याल से किसी भी देश का प्रधानमंत्री कितना पढ़ा लिखा है, किस देश का राष्ट्रपति कितना पढ़ा लिखा है, यहाँ तक कि शादी बारात तय करने से पहले लड़की वाले लड़के वाले कितने पढ़े लिखे हैं, यानी कि लड़की पढ़ी लिखी है कि नहीं है, लड़का पढ़ा लिखा है कि नहीं है। जिस देश में जीवन साथी तक Degree देख करके ही तय होते हैं, उस देश में प्रधानमंत्री की Degree सीक्रेट रखने की आखिर वजह क्या है? मार्कशीट में लिखे नंबर देखने में प्राइवेसी किस तरह से भंग हो जाती है, ये कुछ समझ नहीं आता। kejriwal ने कहा है कि क्या देश को ये जानने का भी अधिकार नहीं है कि उनके पीएम कितना पढ़े हैं? कोर्ट में इन्होंने Degree दिखाए जाने वाले का जबरदस्त विरोध किया, क्यों? और उनकी Degree देखने की मांग करने वालों पर जुर्माना लगा दिया जाएगा। ये क्या हो रहा है? अनपढ़ या कम पढ़े लिखे पीएम देश के लिए बेहद खतरनाक है।
भारत के इतिहास में सबसे कम पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री अगर हुआ है, मैं नहीं समझता आजाद भारत में कोई बारहवीं पास प्रधानमंत्री हुआ है। उनसे।
दोस्तों, Degree में घर का एड्रेस, कॉलेज का एड्रेस, परीक्षा में मिले नंबर, स्टूडेंट का नाम, माता-पिता का नाम, roll number, date of birth, बस यही सब तो होता है। Degree में ऐसी कौन सी रॉ और सीआईए जैसी खुफिया जानकारी छुपी होती है? खैर दोस्तों, गुजरात की अदालत ने निर्णय लिया है तो सही ही लिया होगा। दोस्तों, प्रधानमंत्री Narendra Modi के हिसाब से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन 1978 में gujraat university और अपना पोस्ट ग्रेजुएशन delhi university में उन्नीस सौ तिरासी में पूरा किया था। arvind kejrewal चाहते थे कि Narendra Modi की डिग्रियां सार्वजनिक की जाएं। केंद्रीय सूचना आयोग ने 2016 में तीन संस्थाओं को प्रधानमंत्री की डिग्रियों की जानकारी देने के लिए कहा था। पहला था प्रधानमंत्री कार्यालय, दूसरा था गुजरात विश्वविद्यालय और तीसरा था दिल्ली विश्वविद्यालय। इस फैसले के खिलाफ gujraat university चली गई Gujarat High Court, Delhi University चली गई दिल्ली हाई कोर्ट। आज Gujarat High Court वाले मामले में फैसला आया है। तो दोस्तों, देख रहे हैं आप कि सरकारी पैसों का कैसे सिर्फ प्रधानमंत्री की Degree दिखाने के लिए और ना दिखाए जाने के लिए बेजा इस्तेमाल हो रहा है। महंगे महंगे वकील खड़े किए जा रहे हैं, कोर्ट का वक्त बर्बाद किया जा रहा है, सिर्फ Degree दिखाने और ना दिखाने को लेकर के। दोस्तों, अगर आप वीडियो में अभी तक बने हुए हैं तो आपको ये भी जानना चाहिए कि ये विपक्षी प्रधानमंत्री Modi की Degree आखिर देखने को लेकर के इतने बेताब क्यों हैं। दोस्तों, विपक्ष का आरोप है कि प्रधानमंत्री की डिग्रियां फर्जी हैं, प्रधानमंत्री Narendra Modi अनपढ़ हैं।
अरुण जेटली तो मेरे कुलीग थे, विजय गोयल मेरे कुलीग थे, ये सब तो मेरे साथ ही पढ़ते थे, ये एबीवीपी में थे, मैं ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन करती थी। मैं सभी एनएसयूआई के, एबीवीपी के, एसवाईएस समाजवादी युवजन सभा के एसएफआई के, आईएसएफ के सब नेताओं को जानती थी और जानती हूँ जो अलग अलग जगहों पे नेतृत्व कर रहे हैं। मैंने जितनी डिग्रियां पास की वो सारी हस्तलिखित हैं, क्योंकि उस जमाने में हाथ से डिग्री लिखी जाती थी। तो फिर Narendra Modi की degree टाइप Degree कहां से आ गई?
कांग्रेस कहती है कि Modi की जब की Degree बताई जाती है तब Degree हाथ से लिखी जाती थी, लेकिन उनकी Degree हाथ से लिखी नहीं गई है। कांग्रेस जन्म की तारीख पर भी सवाल करती है, आम आदमी पार्टी पास होने के ईयर पर भी सवाल करती है। इसीलिए सब प्रधानमंत्री की Degree देखने के लिए बड़े बेचैन हैं। लेकिन कोर्ट ने arvind kejrewal पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना ठोक कर ये कह दिया है कि प्रधानमंत्री की Degree सार्वजनिक करने की कोई जरूरत नहीं है। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारी जानकारी भरे वीडियो पसंद आते होंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और अपनी Pragya को सपोर्ट कीजिएगा। बस हमारे यूट्यूब पर ज्वाइन करके, वो भी नाम मात्र सी फीस के साथ। चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।